सफलता को नहीं पा सकते हैं जो ये सोचते हैं कि मैं प्रारंभ कैसे करूं, मैं प्रारंभ कैसे करूं, ये सोच करके उतने में रह जाते हैं, उतने के बाद में थोड़े आगे बढ़ते हैं तो प्रारंभ तो करूं पर वो कल करूं या परसों करूं, फिर वो रह जाते हैं। जो ये सोच लेता है कि मुझे प्रारंभ भी करना है और अभी करना है, उसको कभी कोई असफल होने से नहीं रोक सकता। पहला मंत्र यह है। दूसरा, प्रारभ्य विघ्न विहिता विरमंति मध्य। प्रारंभ तो हमने कर दिया, हम तो लग गए, पूरा जोश आ गया। मैं देख रहा था, जोश तो आप में जितना था था, साउंड की आवाज इतनी तेज, पूरा ये स्टेडियम मेरे को नहीं लगता कि ऐसा कभी हिला होगा पहले, इतना हिल रहा था। तो इस जोश में कहा प्रारभ्य विघ्न विहिता विरमंति मध्य, कि शुरू होने करने के बाद में जोश में लग तो जाते हैं, पर जोश में आपको ये कभी भी मत सोचना कि हमेशा जोश देने वाले लोग ही आपके साथ खड़े मिलेंगे। ये ध्यान रख लेना, जोश में शुरू तो हो जाना, पर इस आशा में शुरू मत होना कि आपको हमेशा जोश देने वाले लोग ही आपके साथ खड़े मिलेंगे। आपको बहुत सारे टांग खींचने वाले ज्यादा मिलेंगे। ये हिंदुस्तान की प्रवृत्ति है, प्रकृति है वैसे भी। अरे तू क्या, तू क्या करेगा, तू क्या सोच रहा है, ऐसे तो बहुत सारे लोगों ने सोच लिया। यदि आपने तब कान दे दिया तो समझ लेना कि फिर आपने फिर उसमें देखो हमको क्या करना है, हमने ठान लिया तो हमको चलना है, यह भी आपके दिल और दिमाग में स्थायी होनी चाहिए, वहां कहीं विकल्प नहीं होना चाहिए। इसलिए कहा कि प्रारंभ करने के बाद में वो जो लोग होते हैं जो दूसरे के, के द्वारा प्रशंसा करने पर खुश हो जाएं, थोड़ी सी आपकी वो कह दे कि तू कैसे करेगा तो उदासीन हो जाए। कहा विघ्नै पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमानः प्रारभ्य च उत्तम जना न परित्यजन्ति। उत्तम कोटि के तब आप कहलाओगे कि विघ्नै पुनः पुनरपि, यानी कि बाधाएं एक बार नहीं आती हैं, ये ध्यान रखना। विघ्नै पुनः पुनरपि, फिर और फिर फिर, अगेन एंड अगेन, जितनी बार भी आ जाएं, उनका काम है आना, आपका काम है चलना। यदि आपने ठान लिया फिर कोई नहीं रोक सकता, फिर कोई नहीं रोक सकता। तो यह हमको करना है। तो Patanjali की यात्रा भी कुछ ऐसी ही है, पर आज का वातावरण थोड़ा सा मैं उसको उसके साथ मिलाना चाहता हूं कि हम लोग जब हमने ठान लिया और हम शुरू हो गए, शुरू होने के बाद में हम कई बार सोचते हैं कि लोग हमको प्यार करें, लोग हमको ज़्यादा ध्यान दें, या मैं उसको बड़ी शब्द में कहूं कि दुनिया की चीज़ें वो मैं कैसे प्राप्त कर सकूं। इसको मैं पॉजिटिवली लूं तो पॉजिटिव बात भी है कि दुनिया की चीज़ें यदि हम ये ना सोचें कि हम कैसे उन्नति को प्राप्त कर सकते हैं, यदि ऐसा ना सोचें तो उन्नति प्राप्त भी नहीं कर सकते। मैं शास्त्र की बात से बात शुरू करी तो अगली लाइन सुना देता हूं कि वो कहते हैं कि अजरा अमरावत प्राज्ञो विद्याम अर्थम च चिंतयेत गृहीत एव केशेषु मृत्युना धर्मम आचरित। उसका अर्थ यह है कि जब बोले हमको अच्छे काम करना हो, धर्म का, पुण्य का, सेवा का, बोले क्या करना चाहिए कि बोले ऐसा करना चाहिए कि हमको ये सोचना चाहिए कि कभी भी हमारे सिराने पर मौत खड़ी है तो आदमी क्या करेगा कि अच्छा काम अभी कर ले।